दी उपोगता स्रंक्षन संगठन हमिरपूर की मासिक बैठक का योजन किया गया जिसमें बैठक की अध्यक्षता संगठन अध्यक्ष एड़ोकेट शुशील शर्मा ने की इस अबसर पर संगठन के बार्शिक समरों को मनाने के लिए रूफ रेखा त्यार की गई इसके साथ ही उपोगताओं को आ रही समस्यों पर भी बिचार किया गया बैठक में आई पेच विभाग की हर साल दस प्रतिशत ब्रहतरी किये जाने पर रोश बैक्त किया गया और मुख्यमंत्री को पत्र लिखकर इस समस्या बारे अगवक्ष गरवाने का निर्ने लिया गया बैठक के बाद अध्यक शुशिल शर्मा ने कहा कि बैठक में बार्शिक समरों के लिए रूप रेखा त्यार की गई है और बैठक में बंदरों की समस्या से निप्टने के लिए भी बिवाग से मिलकर जल्द ठोस कदम उठाने का निर्ने लिया गया है साथ ही तहसील कराले में अधारकार का कमरा छोटा होने से लोगों को होरी असुपदा के बारे भी चर्चा की गई जिसे जल्द ही जिला प्रशाशन के माध्यम से इस मस्या को दूर करने के लिए गोहार लगाए जाएगी माल समुपने के बीच में कुई प्रत्यूगता करवाई जाये लेकर लेकर उनको भी सम्मानीत किया जाये साथ के आइप अश्वाग दवारा हर वर्ष जो है दस प्रतिशद जो बढ़ाटरी की जाती है बिलों में उस만 जो माननी us मान नियाँ कि दस प्रतिश्यत की बुढ़ात्री है कम चे कम पांच साल में की जाए ना कि हर वर्ष की जाए यह पांच साल में ने करनी है नहीं एक मामला है हम ये कुल में बंदरों की बढ़ रही तादाद को देखकर जो लोगों को समस्या आ रही है तो वाइड लाइफ के जो डेफो है उनको लेटर लिखा गया है कि यह जो बंदरों की समस्या है इससे निजात दिलाने के लिए कड़े कदम उठाए जाएं कोई ठोस कदम उठाए जाएं क्यूंकि पहले भी हमने यह मामला उठाया है हमारी मीटिंग भी हुई वाइड लाइ इसके साथ ही तैसील ऑफिस में जो अधार का बनते हैं वहां पर कमरा छोटे है तो यह शिकाइद आही है कि वहां पर लोगों को असूजधा हो रही है तो उस मामले को भी उठाने कर निरने लिए गया है